बॉलीवुड इंडस्ट्री के दिग्गज कलाकार धर्मेंद्र ने अपने अभिनय करियर में एक से बढ़कर एक कई हिट फ़िल्में दी हैं। राजेश खन्ना से लेकर अमिताभ बच्चन तक सभी एक्टर्स के साथ उनका और उनकी फ़िल्मों का कंपटीशन रहा। लेकिन एक्टर कभी भी नंबर वन बनने की रेस में नहीं दौड़े। इनके इस तरह की और भी कुछ क्वालिटी से कई लोग इनसे काफ़ी प्रभावित थे, जिनमें से एक थे मिथुन चक्रवर्ती, जो धर्मेंद्र से काफ़ी इम्प्रेस तो थे ही, साथ ही उन्हें अपना गुरु भी मानने लगे हैं और आज भी उनके नक्शे कदम पर चलते हैं। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिरकार मिथुन क्यों आज धर्मेंद्र के नक्शे कदम पर चलते हैं और क्या है इसके पीछे का माजरा। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। साथ ही आपके इन दो फेवरेट कलाकारों के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बॉलीवुड में आज भी गरम धर्म धर्मेंद्र का जलवा बरकरार है। भले ही धर्मेंद्र अब इक्का दुक्की फ़िल्में करते हो, लेकिन फैंस के बीच उनका स्टारडम रत्ती भर भी कम नहीं हुआ। वहीं बॉलीवुड के डिस्को डांसर मिथुन चक्रवर्ती की गिनती धर्मेंद्र के फैंस के लिस्ट में टॉप पर होती है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो किस्सा जब धर्मेंद्र का कद मिथुन की आँखों में इतना बढ़ गया कि उन्होंने भी उनके नक्शे कदम पर चलने का फैसला कर लिया था। दरअसल ये किस्सा है साल उन्नीस सौ चौरासी का, जब धर्मेंद्र और मिथुन एक साथ डायरेक्टर जेपी दत्ता की एक्शन ड्रामा फ़िल्म गुलाबी में काम कर रहे थे। फ़िल्म को प्रोड्यूस कर रहे थे जाने माने फ़िल्म प्रोड्यूसर हबीब नाडियाडवाला। फ़िल्म में मिथुन और धर्मेंद्र के अलावा रीना रॉय, कुलभूषण खरबंदा, स्मिता पाटिल, अनीता राज, नसीरुद्दीन शाह और ओम शिवपुरी जैसे स्टार्स भी अहम भूमिकाओं में थे। कुल मिलाकर ये फ़िल्म एक मल्टी स्टारर फ़िल्म थी, साथ ही फ़िल्म की शूटिंग भी राजस्थान में हो रही थी। ऐसे में प्रोड्यूसर हबीब का काफ़ी पैसा फ़िल्म में लग चुका था। फाइनेंशियली क्राइसिस में होने के कारण नाडियाडवाला काफ़ी परेशान थे। शूटिंग के लिए सेट रेडी था, कास्ट रेडी थी। वह इस हालात में फ़िल्म को रोका नहीं जा सकता था, क्योंकि पहले ही हबीब का काफ़ी पैसा लग चुका था। लेकिन इस बारे में जब धर्मेंद्र को पता चला कि फ़िल्म के प्रोड्यूसर को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो उन्होंने अपनी दरियादिली दिखाई और उन्होंने डायरेक्टर से बात की कि वो फ़िल्म गुलामी में काम करने के लिए कोई पैसा चार्ज नहीं करेंगे। धर्मेंद्र की ये बात यूनिट में आग की तरह फैल गई, सभी को काफ़ी अचंभा हुआ। वहीं जब मिथुन को धर्मेंद्र की ये बात पता चली तो वो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुए। ऐसे में मिथुन ने भी धर्मेंद्र के नक्शे कदम पर चलने का फैसला कर लिया और इस फ़िल्म में काम करने के लिए एक भी पैसा न लेने की बात कही। इस घटना के बाद मिथुन ने धर्मेंद्र को अपना आइडल मानना शुरू कर दिया। मिथुन धर्मेंद्र के दिल से इतनी ज़्यादा इज़्ज़त करने लगे कि सिर्फ़ धर्मेंद्र के कहने पर मिथुन ने एक सुपरहिट फ़िल्म का ऑफ़र भी ठुकरा दिया था। दरअसल उस वक्त धर्मेंद्र के बेटे और एक्टर सनी देओल फिल्मी दुनिया में मुकाम हासिल करने की कोशिशों में जुटे थे। उस वक्त उनके पास कोई फ़िल्म नहीं थी। फ़िल्म मेकर राजकुमार संतोषी उस समय एक फ़िल्म पर काम कर रहे थे। उस फ़िल्म के लिए उन्होंने मिथुन चक्रवर्ती को फाइनलाइज कर लिया था। धर्मेंद्र को भी इस बारे में पता चला कि संतोषी एक फ़िल्म बना रहे हैं जिसमें मिथुन काम कर रहे हैं। ऐसे में धर्मेंद्र मिथुन के पास गए और उन्होंने कहा कि अगर इस फ़िल्म में सनी काम करेंगे तो उनके करियर को पुश मिल सकता है।
ऐसे में धर्मेंद्र के कहने पर मिथुन ने इस फिल्म को छोड़ दिया। ऐसे में सनी देओल ने इस फिल्म में काम किया जिसका नाम था घायल। ये फिल्म उस वक्त की सुपर डुपर हिट साबित हुई थी। वेल, अभिनेता धर्मेंद्र की इस दरिया दिली के बारे में आपका क्या कहना है? आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और मजेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।